Hello guys, welcome back to my channel. Guys देखिए, सबसे पहले हमने ये sleeves cutting मुझे लेनी, तो मैंने किनारे इसके लिए यहाँ पे जो है सीधी कर दी है स्केल पट्टी से। उसके बाद डेढ़ इंच एक्स्ट्रा माप लगा देना है मुझे निशान जो हमें इसमें रखना है डेढ़ इंच का। अब हम इसमें बाजू की लंबाई का और बाजू की गोलाई, तो हमने बाजू की गोलाई का इससे पहले हम लंबाई का माप लगाएंगे। लंबाई हमारी यहाँ पे साढ़े पाँच इंच है। अब हम इसमें गोलाई का लगाएंगे, गोलाई हमारी साढ़े छः इंच है। उसके बाद दो इंच एक्स्ट्रा का माप लगाया हमने, उसमें हम बीच में टेप रखेंगे। जो हमने एक्स्ट्रा माप लगाया था मार्जिन का, उसमें बीच में हमने मार्क करते हुए एक इंच पे ऊपर से स्केल पट्टी से दोनों साइड हम देखेंगे कि हमने साढ़े पाँच साढ़े पाँच लिया है आर्म होल की साइड और इस साइड भी, ठीक है। तो हमने चेक कर लिया। अब हम साढ़े पाँच से हम डाउन आएंगे यहाँ पे तीन इंच या ढाई इंच। अब हम यहाँ पे ढाई से तीन इंच का करीब जो लेते हैं, तो हम नीचे आए, डाउन हुआ। अब डाउन होने के बाद उसके जो हमने पॉइंट लगाया था डाउन का, उसके आगे हमने दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन का लगाया। अब ये डाउन वाला पॉइंट जो हमारा आर्म होल है, तो नीचे स्लीव्स की गोलाई से इस वाले पॉइंट को मिला देंगे और स्लीव्स की गोलाई के आगे दो इंच का हमने मार्जिन का एक पॉइंट और लगाया और जो ऊपर हमने मार्जिन का लगाया था उस वाले पॉइंट को गोलाई वाले पॉइंट से मार्जिन से मिला देंगे। तो ये दोनों पॉइंट हमारे कंप्लीट हो गए। अब हम आते हैं ऊपर स्लीव्स की तरफ। अब स्लीव्स की तरफ हम आते हैं। ऊपर से स्लीव्स के पास हमने तीन इंच का एक मार्क करा, तीन इंच से मार्क करा, उसके बीच में जो एक्स्ट्रा बचा था उस वाले लाइन को हमने इस तरीके से नीचे आर्महोल वाले से मिला दिया। अभी जो कॉर्नर निकल रहे हैं, इन कॉर्नर पे हमें स्लीव्स का शेप देना है, इसको गोलाई मिलाना है। तो उस तीन इंच तक तो हमें सीधा आना है जो हमने ऊपर लगाया था पॉइंट। अब देखिए इसमें हमने स्लीव्स का शेप दे दिया और नीचे जो हमारा गोलाई है साढ़े छः इंच का, तो यहाँ पे टेप रखते हुए हमने साढ़े छः इंच का गोलाई वाला, तो ये हमने दोनों निशान नीचे तक मिला लिए हैं। अब इसी मार्किंग पे हम cutting कर देंगे। अब इसी पे हमने cutting कर दी है, तो ये हमारा sleeves cutting कंप्लीट हो जाए। इस तरीके से अगर आप sleeves cutting करेंगे किसी भी चेस्ट साइज के माप का तो बिल्कुल परफेक्ट आएगी। और ये बहुत आसान तरीका है स्लीव्स कटने का, इसमें कभी भी हमारा उल्टा सीधा कुछ भी नहीं होता गड़बड़। ये हम गोलाई का भी आगे आपको बताएंगे भी। ये मेरे साथ भी हुआ था अक्सर कि फ्रंट में हम गोलाई दे रहे हैं तो पता चल रहा है दोनों एक साइड के स्लीव्स में ही गोलाई हो जाती थी। तो मैं किस तरीके से पहले करती थी कि हम तो देखिए पहले यहाँ यहाँ पे कट्स लगा लेंगे, जो हमें किनारे पे जो हमारा फिटिंग का और जो सिलाई का है वहाँ पे हमने कट लगा लिए। अब देखिए हमने दोनों बाजू ओपन कर ली हैं। ओपन करने के बाद हम इसको पहले देख लेंगे किधर सीधा है दोनों साइड का, किधर उल्टा है। ये चेक करने के बाद किधर सीधा उल्टा है, तो देखिए इस तरीके से पहले हमें स्लीव्स को अच्छे से फोल्ड करके अलग-अलग रख लेना है। दोनों एक साइड हम रखेंगे, जैसे हम स्लीव्स ब्लाउज में या हम कुर्ती में जॉइंट करते हैं।
तो हमने दोनों स्लीव्स को उल्टा कर लिया। उल्टा करने के बाद इस तरीके से जैसे हम ज्वाइन करेंगे तो आमना सामना रख लेंगे। अब आर्मोल में हम गोलाई का शेप दे देंगे। ये हम बिगनर्स के लिए बता रहे हैं कि हमें सबसे पहले गोलाई देने के लिए क्या करना चाहिए। आर्मोल्स में हमने इस तरीके से गोलाई दे दी, ठीक है। आधा आधा इंच की गोलाई यहाँ पे ज़रूर देंगे, इससे फिटिंग भी अच्छी आती है, स्लीव्स का भी। अब देखिए इसको हम इस तरीके से उठाएंगे, ओपन कर लेंगे तो दोनों अंदर साइड को जो है सीधी होनी चाहिए। तो हमने जो अंदर आमना सामना रखा है तो ये हमें चेक करना चाहिए कि दोनों अंदर साइड जो है आमना सामने में सीधा है या नहीं है। तो हम इसको चेक कर लेंगे, एक बार ओपन करके देख लेंगे। अब जो हमने गोलाई का दिया है शेप है ना, उस पर ही हम ड्रॉ करके अब इसे कट कर देंगे। मतलब ऊपर ऊपर दोनों साइड तो उल्टा होना चाहिए, अंदर दोनों सीधा, या फिर अंदर दोनों उल्टा हो ऊपर की साइड। आप जब भी cutting करें स्लीव्स में गोलाई दें तो इससे हमारा मिस्टेक कभी नहीं होगा। उसके बाद हम यहाँ पे फ्रंट और फ्रंट डाल देंगे चौक से। तो देखिए कभी मिस्टेक नहीं होगा। अक्सर हमारे साथ भी ये प्रॉब्लम हो जाता था पहले शुरू में, मगर अब नहीं, इसलिए हम इसको एक क्लियर कर देना चाहते हैं। तो इस तरीके से अगर आप sleeves cutting करेंगे तो कभी भी कोई गड़बड़ नहीं होगी। और इसको सीधा उल्टा अच्छे से चेक करने के बाद हम इसका ये गोलाई का शेप भी दे सकते हैं। हमारी sleeves cutting कंप्लीट हो चुकी है। तो गाइस ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक बार फिर से लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए सब्सक्राइब भी करें। तो देखिए इसको मैंने दोबारा भी चेक कर लिया, इस तरीके से हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। Bye, thanks for watching.